नमस्कार, Haryana at 9 PM news channel में आप सभी का स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। खेतों में पहुंचा डिग्गी का पानी, किसानों में रोष, जांच की मांग। शहर के दिल्ली मार्ग पर स्थित जलघर की जमीन पर पहुंचे पहुंच रही शहर के दूषित पानी के साथ लगते खेतों में भी पहुंच रहा है, जिसके कारण किसानों की फसल खराब हो रही है। समस्या बढ़ती देख किसानों ने मामले की शिकायत sdm संजय बिश्नोई को दी है, जिस पर उन्होंने मामले में कार्यवाही करने की जिम्मेदारी जन स्वास्थ्य विभाग को दी है। किसान प्रवीण, प्रदीप, सुमित, सतीश, मोनू, देवेंद्र व सोमवीर का कहना है कि उनके खेत शहर के जलघर के आसपास हैं। हाल समय में जलघर की जमीन पर शहर का दूषित पानी भी पहुंच रहा है, जिसकी कोई विधिवत व्यवस्था नहीं होने के कारण यह पानी ओवरफ्लो होते हुए जन स्वास्थ्य विभाग के जलघर की चार दीवारी से बाहर आकर उनके खेतों में पहुंच रहा है। दूषित पानी के कारण उनके खेतों में खड़ी फसल खराब हो रही है। किसानों का कहना है कि उन्हें बटाई पर लेकर खेती की हुई है। इस प्रकार जल भराव से उन्हें सीधे तौर पर नुकसान हो रहा है, जिसके समाधान की मांग को लेकर अब उन्होंने sdm की शिका sdm को शिकायत दी है। वहीं sdm संजय बिश्नोई ने मामले में कार्यवाही के लिए जन स्वास्थ्य विभाग को आदेश जारी किए हैं।
जैसे सजे बरगे रहा बरगे।
माटी का क्या रुका है यो जैसी
भाई ये सारा डिग्गी का पानी ये खेता में आवा है, ये गेहूं सारे खराब हो गए पानी के कारण। ये डिग्गी में आवा भाई kharkhoda ब्लॉक का पानी, जिस तरह हमने पहले भी कही थी डिग्गी वाला था भी प्रशासन था कि भाई पानी ना रोक दो, हमारा ही फसल खराब ना होगी। धाना में भी बहुत नुकसान था भाई, और गेहूं आप दे सको दूर दूर थी भाई पूरे गेहूं खराब हो गए हैं।
दिखा दे, दिखा दे,
भाई हमारी प्रशासन था और भाई डिग्गी वाले भैया तो यही रिक्वेस्ट है भाई, हमने इस खेत का गेहूं का उचित मुआवजा दिया जावे
नून भी दिखा रहे
यो देख ले यो पानी
और आगे के लिए भाई उचित कार्रवाई की जाए। यो पानी देखो भाई,
यो पानी भी चल रहा है।
भाई ये दूर दूर थी देख लो भाई कितना पानी भर गया भाई।
वीडियो सारा
यो पानी भी दिखा दे डिग्गी का भाई।
ये डिग्गी का पानी देख ले भाई कितना पानी है, सारे kharkhoda ब्लॉक
पानी kharkhoda का
सारा खेत जलमग्न हो रहा है भाई, देख लो खुद।
सारे गेहूं डूब गए भाई।
यही रिक्वेस्ट है भाई।
हाँ जी, सुनीता मेरा नाम है और इसमें टोलिक में मेरा इलाज चल है बढ़िया, खूब डॉक्टर नर्स सब बढ़िया हैं जी। और मेरा रसोई थी उसका मैंने ऑपरेशन करवाया, खूब बहुत बढ़िया सब आगे तक आगे बहुत ज़्यादा देखभाल करते हैं, कोई किसी चीज़ की कमी नहीं है ना। बहुत अच्छे लगे मना तैयारी के नर्स डॉक्टर सभी बहुत बढ़िया, मेरा ऑपरेशन हो रहा, कोई किसी चीज़ की नहीं लगी।
जगह जगह टूटे मैनहोल हो रहे हादसे, शहर में जन स्वास्थ्य विभाग की अनदेखी कभी भी किसी के ऊपर भारी पड़ सकती है। शहर में जगह जगह शिविर के मैनहोल खुले पड़े हैं, जिनके बारे में जानकारी होने के बावजूद जन स्वास्थ्य विभाग इन तर, इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा। कई मैनहोल तो छः छः माह से टूटे पड़े हैं, जिनमें आए दिन कई वाहन फंसते हैं। स्थानीय निवासी मामले को लेकर लगातार जन स्वास्थ्य विभाग को समस्या से अवगत कराते हुए समाधान की मांग कर रहे हैं, लेकिन जन स्वास्थ्य विभाग इस तरफ आंखें मूंदे हुए है, जो कि कभी भी किसी की जिंदगी पर भारी पड़ सकता है। शहर के कई वार्डों के चौराहों में से एक वार्ड बारह, पंद्रह व दस के चौक पर लंबे समय से सीवर का मेन हॉल टूटा हुआ है। जन स्वास्थ्य विभाग ने मैनहोल की ब्लॉकेज को सुधारने की बजाय उसमें पाइप लगाकर पानी को नाले में छोड़ रखा है, वहीं उसके टूटे ढक्कन की सुध नहीं ली जा रही।
नतीजा यह है कि अब आए दिन वाहन चालक इस चौक से गुजरते हुए हादसों का शिकार हो रहे हैं। हर रोज कोई न कोई वाहन इस गड्ढे में गिरता ही है। कारण है कि सीवरेज के, के मैनहोल का चौक के मोड़ से करीब होना, लेकिन जन स्वास्थ्य विभाग को इस बारे में बार बार सूचना देने के बावजूद इस मैनहोल की सूद नहीं ली जा रही। लगता है जन स्वास्थ्य विभाग किसी बड़े हादसे के इंतजार में है, जिसके बाद विभाग की ओर से शिविर के मैनहोल की सूद ली जाएगी। सुदेश sdo का कहना है कि स्टाफ ने मेरे संज्ञान में मामला नहीं दिया, तत्काल प्रभाव से मैनहोल को दुरुस्त करवाया जाएगा ताकि लोगों को परेशानी ना हो। जिले में शुक्रवार को 146 लोग कोरोना को हराकर हुए स्वस्थ। सोनीपत जिले में आ, मिले 512 नए कोरोना पॉजिटिव केस। रोहतक में भी बढ़े positive case. Sonipat DC Lalit Siwach ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी कोरोना रिपोर्ट के अनुसार शुक्रवार को जिले में 146 लोग कोरोना को हराकर स्वस्थ हुए। वहीं सैंपलिंग टेस्ट के दौरान जिले में 512 व्यक्तियों में कोरोना पॉजिटिव की पुष्टि हुई। जबकि बात अगर रोहतक जिले की करें तो रोहतक में आज दो सौ चार लोग कोरोना से संक्रमित मिले हैं। रोहतक में भी आंकड़ा बढ़ रहा है। रोहतक में ब्लैक फंगस के मामले भी बढ़ रहे हैं। रोहतक में ग्यारह जनवरी को छियानवे केस मिले थे, बारह को एक सौ तैंतीस पॉजिटिव केस मिले थे, जबकि तेरह जनवरी को एक सौ एक केस मिले थे। चौदह जनवरी को अचानक दो सौ चार पॉजिटिव केस मिले हैं, जिनमें से पाँच को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। Birla International School, new branch of Birla in your city, affiliated to CBSE. Create the best future for your children. Admission open, pre-nursery to 12th, medical, non-medical, commerce, humanities with Singapore study pattern. अवैध शराब बेचते दुकानदार गिरफ्तार। पुलिस ने सोहटी गांव के एक भट्ठे पर किराना दुकान पर अवैध शराब बेचने के आरोप में दुकानदार को गिरफ्तार किया है। पुलिस को सूचना मिली थी कि भट्ठे पर किराना दुकान पर अवैध रूप से शराब बेची जा रही है। पुलिस ने मौके पर जाकर जांच की तो सोहटी निवासी सुरेंद्र दुकान के बाहर एक कट्टे में अवैध शराब रखकर बेच रहा था। पुलिस ने कट्टे की जांच की तो उसमें पिचासी पौवे देशी शराब बरामद की गई। पुलिस ने दुकानदार के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अवैध हथियार के साथ युवक गिरफ्तार। पुलिस ने kharkhoda के रोहाना मार्ग से एक युवक को अवैध हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। पुलिस को गुप्त रूप से सूचना मिली थी कि गन्नौर निवासी नवीन अपने पास अवैध हथियार रखकर रोहाना मार्ग की तरफ से kharkhoda की तरफ आ रहा है। पुलिस जब रोहाना मार्ग पर पहुंची तो उन्हें एक युवक पैदल आता हुआ दिखाई दिया, जो पुलिस टीम को देखकर वापस मुड़ने लगा। पुलिस ने युवक को काबू करके उसकी तलाशी ली तो उसके पास से अवैध हथियार बरामद किया गया। पुलिस ने युवक के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। राजस्थान में दो लड़कियों के बीच शादी का एक मामला सामने आया है। एक साल पहले दोनों के बीच दोस्ती हुई थी। दोनों के परिवारों के बीच रिश्तेदारी है। नवंबर 2021 में दोनों ने घर से भागकर शादी कर ली। घर वालों को इस बारे में पता नहीं था। पिछले दिनों जब Haryana में पुलिस ने उन्हें पकड़ा तो लड़कियों ने शादी करने का खुलासा किया। ममता नायक चूरू के रतनगढ़ की और कृष्णा नायक Haryana की रहने वाली हैं। रिश्तेदारी में होने के कारण पहले से जान पहचान थी। वहीं परिवार का कहना है कि किसी ने जादू टोना कर दिया है। चूरू में यह पहला लेस्बियन समलैंगिक रिलेशनशिप का मामला सामने आया है। चूरू के रतनगढ़ पुलिस थाने के एएसआई जगदीश सिंह ने बताया कि रतनगढ़ और Haryana की रहने वाली लड़कियां रिश्तेदार हैं। चौदह नवंबर को ममता नायक के पिता बंसीलाल नायक ने बेटी के लापता होने का मामला दर्ज करवाया था। तलाश करते करते लड़की के Haryana में होने का पता चला। ममता के माता पिता के साथ पुलिस वहां पहुंची तो दोनों ने बताया कि बारह नवंबर 2021 को घर से भागकर Haryana के फतेहाबाद में शादी कर चुकी हैं।
आदमपुर पुलिस थाने में बेटी के साथ उसकी प्रेमिका भी थी। वहां दोनों ने खुलासा किया कि दोनों एक दूसरे से प्यार करती हैं और उन्होंने शादी कर ली है। रतनगढ़ पुलिस 10 जनवरी को दोनों को पकड़ कर ले गई। दोनों ने साथ रहने की इच्छा जताई। बालिग होने के कारण पुलिस ने दोनों को साथ जाने दिया। लड़कियां वापस Haryana चली गई। एएसआई ने बताया कि Haryana की रहने वाली 22 साल की कृष्णा एक साल पहले रतनगढ़ में अपनी बहन के ससुराल आई थी। उसकी बहन की 18 साल की ननंद ममता के साथ दोस्ती हो गई। बातों और मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ। दोनों के बीच नज़दीकियां बढ़ने लगी और फिर घर से भागकर फतेहाबाद में शादी कर ली। शादी के बाद दोनों Haryana की जींद में साथ रहने लगे। 2001 से लगातार शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी योगदान लगातार जारी। रजिस्ट्रेशन एवं एडमिशन शुरू। नर्सरी से बारहवीं तक आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस सहित सभी लैब सुविधाएं उपलब्ध। Fully AC room and CCTV facility. Pre primary तक के बच्चों के लिए खेल खेल में शिक्षा की बेहतर व्यवस्था। Saini health care medical store, Delhi road, kharkhoda. हमारे यहाँ पर सभी अंग्रेजी व देसी दवाइयाँ सरकारी रेट पर मिलती हैं। कोई भी दवाई रियायती मूल्य पर लेने के लिए संपर्क करें। पता main Delhi Chowk, Delhi road, Saini health care medical store, kharkhoda. Phone number अठानवे नौ सौ साठ पिचासी दो सौ छप्पन। लगातार खबरों से बने रहने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।